दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में चुनाव है। इस समय हरियाणा में अगर कहें तो कोई बयार है, कोई हवा है तो केवल चुनावी बयार है। आप कहीं चले जाएं, किसी गली पर, किसी नुक्कड़ पर, किसी चौराहे पर, चाहे आप चौपाल पर हैं या चाहे आप किसी नाई की दुकान पर, चर्चा एक ही मिलेगी कि भैया किसको मिल रही है टिकट। क्योंकि चुनाव के अंदर जो सबसे पहला स्टेप जो होता है, पहला कदम होता है, वो है टिकट मिलना। जिन लोगों को चुनाव लड़ना है, अगर कोई इंडिपेंडेंट है तो अलग बात है, लेकिन जिस राजनीतिक दल से तैयारी कर रहे हैं तो पहली बात होती है कि उनको टिकट मिल जाए। भारतीय जनता पार्टी अपने सड़सठ कैंडिडेट डिक्लेयर कर चुकी है। उनके कैंडिडेट डिक्लेयर होने के बाद भागम भाग गई है और मुझे लगता है कि उसी को देख करके कांग्रेस अपने कैंडिडेट घोषित करने में टाइम लगा रही है। संभावना है कि कांग्रेस की भी सूची कल यानी कि शुक्रवार या शनिवार तक आ सकती है। हरियाणा में कांग्रेस किन नब्बे चेहरों पर दाव खेलेगी ये तो अभी तय नहीं है, लेकिन कयास और संभावनाएं जरूर हैं। हमने भी अपनी तरफ से एक सूची तैयार की है कि 90 क्षेत्रों में, 90 विधानसभाओं में हरियाणा में कांग्रेस किसको अपना चेहरा बना सकती है, कौन से नेता हो सकते हैं जो कांग्रेस के कैंडिडेट हों। मैं आपको पहले बता दूं कि हम जो सूची आपको बता रहे हैं ये कोई कांग्रेस की अधिकृत सूची नहीं है, ये केवल कयास है, अनुमान है। और जब कांग्रेस के कैंडिडेट डिक्लेयर हो जाएंगे तो आपसे चर्चा करेंगे कि हमारी सूची कितनी ठीक बैठी। तो 90 सदस्यीय विधानसभा के अंदर कौन-कौन कैंडिडेट हो सकते हैं वो मैं आपको बताता चलूं। सबसे पहले मैं बता दूं कि जो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उनका किलोई से चुनाव लड़ना तय है। और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान, उनको होडल में कांग्रेस का टिकट मिलना तय है। तो ये तो दो बड़े चेहरे हो गए। अब मैं आपको बताऊंगा लोकसभा वाइज कि कौन सी लोकसभा में किसको टिकट मिल सकता है। हरियाणा के अंदर दस लोकसभा की सीटें हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा अंबाला की। तो अंबाला लोकसभा की अगर बात करें, अंबाला में नौ विधानसभा जो सीटें हैं उनमें जो कैंडिडेट हो सकते हैं, अंबाला सिटी में रोहित जैन को टिकट मिल सकता है। अंबाला कैंट चित्रा सरवारा को टिकट मिल सकता है। नारायणगढ़ से जो वर्तमान विधायक हैं शैली चौधरी, उनका टिकट कंफर्म है। पंचकुला से चंद्रमोहन को टिकट मिलना लगभग तय है। यमुनानगर से श्याम सुंदर बत्रा पर पार्टी अपना विश्वास कर सकती है। जगाधरी से आदर्श पाल को कांग्रेस का टिकट मिल सकता है। सडोरा से जो रेणुबाला विधायक हैं उनको टिकट मिल सकता है। कालका के विधायक प्रदीप चौधरी, एक बार पार्टी उन्हें पुनः अपना उम्मीदवार बना सकती है। और मुलाना, जहां से वरुण चौधरी विधायक थे जो अब सांसद बन गए हैं, वहां पर पसंद तो चलेगी वरुण चौधरी की, लेकिन यहां पर जो नाम चल रहा है वो पूजा का नाम पहले नंबर पर है।
अंबाला के बाद आपसे मैं बात करूं तो भिवानी सीट की, भिवानी लोकसभा, भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा की अगर आपसे बात करें तो महेंद्रगढ़ विधानसभा सीट से राव दान सिंह को टिकट मिलना तय है। नारनौल से राकेश, राकेश यादव सेशन जज हैं, उनको टिकट मिलने की उम्मीद है। अटेली में अनीता यादव या फिर नरेंद्र सिंह जो पूर्व मंत्री थे, उनके ऊपर कांग्रेस अपना भरोसा कर सकती है। नांगल चौधरी से मूलाराम गुजर, उनको टिकट मिल सकता है। भिवानी से शिवशंकर भारद्वाज कांग्रेस के कैंडिडेट हो सकते हैं। दादरी से विनेश फोगाट का टिकट मिल सकता है। विनेश फोगाट लगभग तय है। अगर विनेश फोगाट जुलाना जाती हैं तो फिर यहाँ मनीषा सांगवान हो सकती हैं। बाढड़ा से रण सिंह मान या फिर अनिरुद्ध चौधरी, इनमें से किसी एक को टिकट मिल सकता है। अनिरुद्ध चौधरी रणबीर महेंद्रा के बेटे हैं। लोहारू से राजवीर फरटिया का टिकट लगभग तय है। तो शाम से अनिरुद्ध चौधरी को टिकट मिल सकता है और या फिर कंवल सिंह प्रधान यहां से कैंडिडेट हो सकते हैं। भिवानी महेंद्रगढ़ के बाद अगर मैं आपसे बात करूं फरीदाबाद लोकसभा की, तो फरीदाबाद लोकसभा जिसके अंदर की नौ विधानसभा सीटें हैं, फरीदाबाद लोकसभा की होडल मैंने आपको बताया कि होडल से चौधरी उदयभान जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका नाम तय है। पलवल से करण सिंह दलाल को टिकट मिलना कंफर्म है, करण सिंह दलाल का टिकट तय है। हथीन में चौधरी इजराइल मोहम्मद को कांग्रेस का टिकट कंफर्म है। बल्लभगढ़ में शारदा राठौर को कांग्रेस का टिकट मिलने जा रहा है। वैसे यहाँ पर एक नाम और जोड़ दें कि अगर कहीं शारदा राठौर पर कोई दिक्कत हुई तो पराग शर्मा का नाम हो सकता है। एनआईटी में एकमात्र नाम है नीरज शर्मा को कांग्रेस का टिकट मिलना है, विधायक हैं आजकल। बड़खल से विजय प्रताप का टिकट कंफर्म है, चौधरी महेंद्र प्रताप के बेटे हैं और पूर्व में कैंडिडेट थे। तिगांव से ललित नागर का टिकट कंफर्म है, तो ललित नागर वहां के एक्स एमएलए हैं। पृथला से रघुवीर सिंह तेवतिया को कांग्रेस अपना कैंडिडेट बनाने जा रही है। फरीदाबाद से लखन सिंगला को कांग्रेस का टिकट मिल सकता है। यहां इसलिए कह रहा हूं मिल सकता है कि आम आदमी पार्टी के साथ जो गठबंधन की बात चल रही है उसके अंदर आम आदमी पार्टी फरीदाबाद की तरफ भी देख रही है। अगर ऐसा हुआ तो फिर गठबंधन में अगर कहीं गई तो अलग बात है, नहीं तो लखन सिंगला का नाम लगभग फरीदाबाद में तय है। अगर अगली लोकसभा की आपसे बात करें तो अगली लोकसभा है गुरुग्राम लोकसभा। गुरुग्राम लोकसभा की जो नौ विधानसभा सीटें हैं उनमें गुरुग्राम विधानसभा सीट के लिए मोहित ग्रोवर का नाम काफ़ी आगे चल रहा है। मोहित ग्रोवर का नाम लगभग कंफर्म भी है। अगर अगली बात करें तो पटौदी, पटौदी में सुधीर चौधरी, सुधीर चौधरी जो हैं चौधरी उदयभान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके भाई के दामाद हैं। सुधीर चौधरी दो चुनाव लड़े हैं, हालांकि हार गए थे, लेकिन सुधीर चौधरी का नाम सबसे आगे चल रहा है। सोना में जितेंद्र भारद्वाज जो कांग्रेस के कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष हैं, जितेंद्र भारद्वाज को टिकट मिल सकता है।
बादशाहपुर में वर्धन यादव का नाम काफ़ी आगे चल रहा है, वर्धन यादव पर पार्टी भरोसा कर सकती है। गुरुग्राम लोकसभा में ही रेवाड़ी जिले की जो सीटें हैं, रेवाड़ी के चिरंजीव राव का नाम रेवाड़ी के लिए कंफर्म है, जो वहाँ के आजकल के विधायक हैं। और अगर अगली सीट कहें बावल, तो बावल के अंदर नीलम भगवाड़िया और या फिर मुनीलाल रंगा, इनमें से कोई कैंडिडेट हो सकता है। हालांकि यह टीना की दावेदारी भी है, राहुल गांधी की टीम में बहुत नज़दीक हैं, लेकिन एमएल रंगा का और नीलम भगवाड़िया इनके नाम में से ज़्यादा चांस है मोहर लगने के। अगर मैं अगली बात आपसे करूं तो गुरुग्राम जिले का तीसरा जिला नूह जिला, नूह मेवात, तो नूह मेवात में नूह जिले, नूह विधानसभा सीट से आफ्ताब अहमद जो आजकल के विधायक हैं, उनका टिकट कंफर्म है। फिरोजपुर झिरका में मामन खां का टिकट कंफर्म है और पुन्हाना में मोहम्मद इलियास का टिकट भी लगभग कंफर्म है। तो ये नौ विधानसभा सीटें गुरुग्राम जिले की, मैंने आपको वहाँ के सिंगल सिंगल नाम बताया कि किन को टिकट मिल सकता है। अगर मैं अगली बात आपसे करूं तो अगली बात ले लेते हैं हिसार जिले को। हिसार लोकसभा, हिसार लोकसभा की जो नौ विधानसभा सीटें हैं, जेपी वहाँ के सांसद हैं, जो हिसार की नौ सीटें हैं उनमें हिसार विधानसभा से बजरंग दास गर्ग या अशोक बुबानी वाला, इन दो नामों में से कांग्रेस किसी को अपना चेहरा बना सकती है। हालांकि यहाँ पर ओपी महाजन के पोते का नाम भी है, लेकिन जो प्रमुख नाम है वो बजरंग दास गर्ग का आगे चल रहा है काफ़ी। उकलाना से नरेश सेलवाल पर कांग्रेस पार्टी भरोसा कर सकती है। आदमपुर में प्रदीप बेनीवाल या कुलबीर बेनीवाल, इनमें से कोई एक नाम हो सकता है। हांसी विधानसभा सीट, हांसी में राहुल मक्कड़, अमीरचंद मक्कड़ वहाँ के विधायक मंत्री थे, उनके परिवार से हैं, और या फिर वहाँ नगर पालिका नगर परिषद की चेयरमैन थी सुमन शर्मा, उनका नाम हो सकता है। नलवा विधानसभा के लिए चंद्रप्रकाश आईएएस का नाम लगभग कंफर्म है। हालांकि नलवा में संपत सिंह के बेटे गौरव संपत सिंह की भी ट्राई है, लेकिन चंद्रप्रकाश का नाम आगे है। उचाना में ब्रजेंद्र सिंह जो पूर्व सांसद हैं, चौधरी वीरेंद्र सिंह के बेटे, उनका नाम कंफर्म है। बरवाला में रामनिवास घोड़ेला का नाम कंफर्म है। नारनौंद में डॉक्टर अजय चौधरी की घोषणा कर चुकी हैं कुमारी सैलजा, नारनौंद में डॉक्टर अजय चौधरी का नाम कंफर्म है। हालांकि जसवीर पेटवाड़ भी कर रहे हैं, लेकिन नब्बे विधानसभाओं में जब कुमारी सैलजा का सबसे पहला नंबर जो होगा वो डॉक्टर अजय चौधरी का होगा। बवानी खेड़ा जो हिसार लोकसभा की अंतिम सीट है, वहाँ से रामकिशन फौजी जो पूर्व मंत्री थे वो, और या फिर सतवीर खेवड़, इनमें से किसी का नाम पर मोहर लग सकती है। ये हिसार की नौ विधानसभा सीटें हिसार लोकसभा की, मैंने आपको हिसार की बताई।
अगर अगली बात करें तो रोहतक लोकसभा, दीपेंद्र सिंह हुड्डा की जो लोकसभा है उसमें पहले ही मैंने बताया कि किलोई से गढ़ी किलोई सांपला जो विधानसभा सीट है वहाँ से भूपेंद्र सिंह हुड्डा। अगली विधानसभा सीट है कोसली, जगदीश यादव आए थे और कोसली में काफ़ी फ़ायदा मिला था दीपेंद्र हुड्डा को। और दूसरा नाम है वहाँ पर यादवेंद्र सिंह, यादवेंद्र सिंह राव इंद्रजीत सिंह के भाई हैं। कोसली विधानसभा सीट से जगदीश यादव का नाम पहले नंबर पर और यादवेंद्र सिंह का नाम दूसरे नंबर पर, इनमें से किसी को टिकट मिल सकता है। अगर अगली विधानसभा में कहूँ रोहतक लोकसभा की तो फिर बेरी, बेरी में रघुवीर सिंह कादयान का टिकट कंफर्म है। झज्जर में गीता भुक्कल जो विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं, उनका टिकट कंफर्म है। बादली में विधायक हैं कुलदीप वत्स, उनका टिकट कंफर्म है। कलानौर से शकुंतला खटक को टिकट मिलेगा। रोहतक से बीबी बत्रा, आजकल जो विधायक उनको टिकट कंफर्म है। महम में बलराम दांगी, उनको टिकट मिलने जा रहा है। और बहादुरगढ़ की बात अगर मैं आपसे करूं तो बहादुरगढ़ में राजेंद्र जून विधायक हैं। राजेंद्र जून के नाम पर मोहर लग सकती है, लेकिन यहाँ एक नाम दूसरा है राजेश जून का। मैं बहादुरगढ़ के लिए आपको बताता चलूँ, जो पिछला विधानसभा चुनाव हुआ था 2019 का, राजेश जून यहाँ से चुनाव लड़ना चाहते थे और दीपेंद्र हुड्डा उनको मना कराए थे। दीपेंद्र हुड्डा ने उनको मनाया था चुनाव ना लड़ने के लिए। और राजनीतिक लोग बताते हैं, जो मेरे बहादुरगढ़ के मिलने जुलने वाले परिचित हैं, कि बहादुरगढ़ में दीपेंद्र हुड्डा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा था राजेश जून को कि अगली बार आपको चुनाव लड़ाएंगे। अगर ऐसा होता है तो फिर राजेश जून का नाम भी बहुत सीरियस लिया जा रहा है। तो ये रोहतक लोकसभा की वो नौ सीटें जिन पर संभावित कैंडिडेट मैंने आपको बताए। अगर अगली लोकसभा सीट की आपसे बात करूं तो करनाल, करनाल लोकसभा, जहां से आजकल मनोहर लाल सांसद हैं और केंद्र सरकार में मंत्री हैं। करनाल विधानसभा सीट करनाल लोकसभा में जो आती है, वहां पर सुमिता सिंह जो पूर्व विधायक हैं, उनका नाम लगभग तय है। पानीपत शहरी विधानसभा सीट है जो, वहां पर रोहिता रेवड़ी और या फिर वीरेंद्र बुल्ले शाह, इनमें से कोई कैंडिडेट हो सकता है। पानीपत ग्रामीण से जितेंद्र अहलावत और या दूसरा नाम यहाँ पर हो सकते हैं विजय जैन, इनमें से कोई कैंडिडेट बन सकता है। समालखा से धर्म सिंह छोकर का टिकट कंफर्म है। इंद्री से राकेश कंबोज को टिकट मिल सकता है। इसराना से बलबीर वाल्मीकि या बलवान वाल्मीकि, इनमें से किसी को टिकट मिल सकता है। असंध में जो शमशेर गोगी आजकल के विधायक हैं, उनका नाम लगभग कंफर्म है। असंध के बाद अगर घरौंडा विधानसभा की बात करें तो आजकल कांग्रेस के जो इंडिया गठबंधन चला देश के अंदर, उस इंडिया गठबंधन में लड़ने की बात चल रही है। अगर ऐसा होता है तो फिर घरौंडा की विधानसभा सीट एनसीपी के खाते में जा सकती है और अगर एनसीपी के खाते में सीट गई तो फिर यहाँ से मराठा वीरेंद्र सिंह कैंडिडेट हो सकते हैं और नहीं तो यहाँ पर नरेंद्र सांगवान का नाम भी है। नीलोखेड़ी विधानसभा क्षेत्र से धर्मपाल गोंदर, जो निर्दलीय विधायक थे, कांग्रेस में शामिल हुए थे, धर्मपाल गोंदर का नाम कंफर्म हो सकता है। करनाल के बाद अगली लोकसभा सीट पर चलते हैं तो कुरुक्षेत्र लोकसभा। कुरुक्षेत्र लोकसभा में जो विधानसभा सीटें हैं नौ, उनमें है कैथल। कैथल से आदित्य सुरजेवाला कैंडिडेट हो सकते हैं।
रणदीप सिंह सुरजेवाला के बेटे। हालांकि रणदीप सिंह सुरजेवाला खुद भी चुनाव लड़ना चाहते हैं, अगर उनको पार्टी की इजाज़त हुई तो फिर रणदीप सिंह सुरजेवाला, नहीं तो आदित्य सुरजेवाला का नाम कंफर्म है। कलायत विधानसभा सीट, यहाँ पर अगर गठबंधन होने जा रहा है आम आदमी पार्टी के साथ तो फिर कलायत की सीट आम आदमी पार्टी के पास जा सकती है। अनुराग ढांडा उनके नेता हैं, और अगर गठबंधन नहीं होता तो फिर जेपी दलाल के बेटे हैं। पूंडरी विधानसभा सीट से प्रदीप चौधरी, प्रदीप चौधरी को टिकट मिल सकता है। थानेसर से अशोक अरोड़ा, जो हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष थे, उनका नाम चल सकता है। पेहवा विधानसभा सीट पर भी आम आदमी पार्टी का दावा है, अगर गठबंधन हो रहा है तो फिर पेहवा की सीट आम आदमी पार्टी के खाते में जा सकती है। रादौर से बिशन सिंह सैनी, रादौर से बिशन सिंह सैनी का नाम आगे चल रहा है, विधायक भी हैं। लाडवा से मेवा सिंह को टिकट मिल सकता है। शाहबाद से रामकरण काला, जो जेजेपी छोड़ करके आए, उनको पार्टी टिकट दे सकती है। और गोला से देवेंद्र हंस का नाम आगे चल रहा है। अगर अगली लोकसभा की बात करूं तो फिर सोनीपत लोकसभा, जहां से आजकल कांग्रेस के सांसद हैं सतपाल ब्रह्मचारी। सोनीपत लोकसभा में जो सीटें आती हैं उनमें सोनीपत जो शहरी सोनीपत सीट है, यहाँ पर सुरेंद्र पंवार जो आजकल ईडी के शिकंजे में हैं, जेल में हैं, सुरेंद्र पंवार या फिर उनके परिवार में किसी को टिकट मिल सकता है। सफीदों से सुभाष देशवाल जो आजकल विधायक हैं सुभाष गंगोली, उन्हीं को टिकट मिल सकता है। जुलाना से विनेश फोगाट का नाम आगे चल रहा है। अगर दादरी से विनेश फोगाट कैंडिडेट नहीं हुई तो फिर उनको जुलाना से टिकट मिल सकता है। अगर जुलाना में नहीं आई वो लड़ने के लिए तो फिर यहाँ पर रोहित दलाल का नाम हो सकता है। जींद का टिकट आम आदमी पार्टी के खाते में जा सकता है। सुशील गुप्ता जो आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो यहाँ पर चुनाव की तैयारी में है, तो जींद की सीट वहाँ जा सकती है। और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर यहाँ पर महावीर गुप्ता, मांगेराम गुप्ता जी के बेटे जेजेपी के कैंडिडेट थे 2019 में, उनका नाम सबसे आगे है। राई में जसपाल अंतिल का नाम सबसे आगे है। बड़ौदा में विधायक हैं आजकल इंदुराज भालू, इंदुराज का नाम सबसे आगे है। गोहाना में जगबीर सिंह मलिक या फिर अगर उनका नाम नहीं आता तो अनूप मलिक, इनमें से किसी को टिकट मिल सकता है। गन्नौर में जयवीर सिंह का नाम आगे है, लेकिन यहाँ पर अंजू बाला भी दौड़ में है। गन्नौर के लिए कुलदीप शर्मा जो विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष थे, कांग्रेस के नेता हैं, लोकसभा की भी तैयारी थी। अगर कुलदीप शर्मा का नाम कहीं कटता है गन्नौर में तो फिर राजेश पहलवान का नाम हो सकता है। और अंतिम लोकसभा सीट सिरसा, सिरसा लोकसभा सीट, यहाँ पर जो नौ विधानसभा सीटें हैं उनमें अगर सबसे पहले सिरसा की बात करूं तो सिरसा में गोकुल सेतिया का नाम सबसे ऊपर है। अभी हाल ही में शामिल हुए थे लक्ष्मण दास अरोड़ा जो वहाँ के पूर्व मंत्री थे, बड़े दिग्गज कांग्रेस के नेता थे, उनके नवासे हैं।
एलनाबाद से भरत सिंह बेनीवाल के नाम पर मोहर लग सकती है। डबवाली से अमित सिहाग कैंडिडेट हो सकते हैं कांग्रेस के, विधायक हैं, उनका नाम लगभग कंफर्म है। कालावाली से शीशपाल केहरवाला आजकल विधायक हैं, उनका भी नाम लगभग कंफर्म है। रतिया से जरनैल सिंह को पार्टी अपना कैंडिडेट बना सकती है। टोहाना से परमवीर सिंह कांग्रेस के कैंडिडेट हो सकते हैं। नरवाना से विद्या रानी को टिकट फिर मिल सकता है, पिछली बार भी मिला था। फतेहाबाद से प्रहलाद सिंह गिल्लाखेड़ा या डॉक्टर वीरेंद्र सिवाच, इन दोनों में से किसी नाम पर मोहर लग सकती है। रानिया में विनीत काम्बोज या सर्वमित्र काम्बोज, इनमें से कोई आदमी कैंडिडेट हो सकता है। हालांकि रानिया में नाम चला रंजीत सिंह चौटाला का, लेकिन अभी तक उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन नहीं करी। तो यहाँ जो मैं बता रहा हूँ आपको, विनीत काम्बोज या सर्वमित्र काम्बोज में से कोई कैंडिडेट हो सकता है। तो ये है हरियाणा की 90 विधानसभा सीटों पर कांग्रेस के संभावित दावेदार। आप हमारे बताए इन नामों से कितना सहमत हैं, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस प्रकार के वीडियोज़ अपडेट्स के लिए लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।